और जनता को तो पूर्णिया में नेताओं से भरोसा उठ चुका है। चूँकि मजबूरी है, वोट करना है तो किया जाता है, लेकिन उनको कोई विशेष आशा नहीं रहा। तो जब दलीय चुनाव नहीं है, होने वाला है और जनता द्वारा चुना जाएगा तो जनता अच्छा निर्णय लेगा इस बार और उससे पूरा बिहार में एक अच्छा नेतृत्व उभर सकता है। देखिए, कोई भी समस्या हो, उसको जब तक जड़ से नहीं पकड़ेंगे तो उसका निदान हो ही नहीं सकता है। सबसे बड़ा समस्या भ्रष्टाचार का और इतना बड़ा बजट होता है और लोग कहते हैं कि कहाँ गया पैसा। हमको तो लगता है आधा से अधिक जो है वो भ्रष्टाचार का भेंट चढ़ जाता है। और हम लोग अगर मौका मिलेगा तो वो हिसाब एक तौर से वाइट पेपर जो कहते हैं, श्वेत पेपर, वो हम लोग जारी करते रहेंगे कि जनता को दिखे कि जो रुपया आपके विकास के लिए आया वो किस तरह खर्च हुआ।
आप देख रहे हैं Sdn news, मुद्दे की बात आपके साथ।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Sdn news, मैं हूँ सैयद तहसीन अली। पूर्णिया जिला अपने आप में एक बड़ा कीर्तिमान रच चुका है, या यूँ कहें कि देश के सबसे पुराने जिलों में शुमार पूर्णिया का एक अलग ही पहचान है। लेकिन आज भी पूर्णिया कई सारी समस्याओं से जूझ रहा है। हालात ये हैं कि पूर्णिया अब आकांक्षी जिलों में से एक गिना जाता है, जिसे हटाने की कवायद भी जारी है। पूर्णिया के मुद्दों पर हम चर्चा करने के लिए मौजूद हैं आज हमारे साथ खास मेहमान निरंजन कुशवाहा, जो समाज सेवी हैं और पूर्णिया के लिए बहुत कुछ करने का मादा रखते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे चैनल में आपका।
जी धन्यवाद।
आ, सबसे पहले ये बताएँ कि पूर्णिया के वर्तमान स्थिति को आप इस वक्त किस तरीके से देख रहे हैं? आकांक्षी जिलों में वो गिना जा रहा है देश के।
जी, इधर ही हम एक बहुत बड़े नेता का बयान सुने थे कि पूरा पूर्णिया अब आकांक्षी जिला में नहीं गिना जाएगा। तो ये बात सही है, बहुत पूर्णिया के लिए दुखदाई है और केवल बयानों से ये समस्या नहीं ख़त्म होने वाला है। इसके लिए काम करने की ज़रूरत है, ईमानदारी से पूर्णिया के हित में काम करने की ज़रूरत है, तब ये दाग जो है हट पाएगा।
अच्छा, बहुत सारे यहाँ जनप्रतिनिधि हैं और ऐसा भी नहीं है कि सिर्फ पूर्णिया तक सिमट के रह गए, कई लोग मंत्रालय तक पहुँचे हैं, कई आज भी मौजूदा मंत्री हैं यहाँ पर। जनप्रतिनिधियों का नाम शुमार रहता है देश के हर एक कोने में। ऐसे में आ, कोई खासी दिलचस्पी अब तक तो नहीं देखी है कि ढाई सौ साल के इस पुराने ज़िले में कुछ मिले।
देखिए, आप स्वयं ही इन बातों को कह रहे हैं और जनता भी जो है पूर्णिया में खास करके उनको बहुत मलाल रहा है और हम लगातार सेवा, समाज सेवा के रूप में लोगों से मिलते जुलते रहते हैं, समस्या को देखते रहते हैं और जनता को तो पूर्णिया में नेताओं से भरोसा उठ चुका है। चूँकि मजबूरी है, वोट करना है तो किया जाता है, लेकिन उनको कोई विशेष आशा नहीं रहा अब।
अच्छा, चलिए बाकी बातों से हटकर हम आते हैं। मौजूदा हालात में पूर्णिया के पास एक मौका है खुद से महापौर चुनने का, जो अब तक नहीं था यहाँ पर। ऐसे में क्या अगर आपको मौका मिलता है चुनाव लड़ने का या महापौर बनने का, तो पूर्णिया वासियों की वो जो एक बहुत दिनों से इंतज़ार है पूर्णिया वासियों को, वो पूरा हो पाएगा?
देखिए, सबसे पहले ये जो बात है, इसमें हम सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं कि सरकार ने पूर्णिया ही नहीं, पूरे बिहार के जो नगर निकाय हैं, वहाँ के जनता को एक बहुत बड़ा मौका दिया है। मौका बहुत बड़ा इसलिए हम कहते हैं कि ये चुनाव जो है, जो नगर निगम के मेयर होंगे या अध्यक्ष होंगे नगर निकाय के कहीं भी, तो उनको डायरेक्ट जनता द्वारा चुना जाएगा। और ये सबसे बड़ी बात इसलिए भी है कि इसमें कोई दलीय चुनाव नहीं होने वाला है। तो जब दलीय चुनाव नहीं है, होने वाला है और जनता द्वारा चुना जाएगा, तो जनता अच्छा निर्णय लेगा इस बार और उससे पूरा बिहार में एक अच्छा नेतृत्व उभर सकता है, जो अपने अपने जगह पर अच्छा काम कर सकता है।
अच्छा, ये देखिए, हम देख रहे हैं कि पूर्णिया में ख़ास तौर पर जो शहरी क्षेत्रों में सबसे बड़ी समस्या है ड्रेनेज की समस्या है। यहाँ पर भी रोड कंस्ट्रक्शन चल रहा है, उसमें काफ़ी दिक्कतें आ रही है। अतिक्रमण और जो घरों को तोड़ा गया है, जो लोग अब बिना छत के रह रहे हैं, ये कुछ मूल समस्याएँ हैं जो शहर में चली आ रही है। आपको अगर मौका मिलेगा तो आपका रोड मैप क्या होगा इन चीज़ों को सुधारने में?
देखिए, कोई भी समस्या हो, उसको जब तक जड़ से नहीं पकड़ेंगे तो उसका निदान हो ही नहीं सकता है। और लगातार जो है कई वर्षों से ड्रेनेज सिस्टम का बात सुनते आ रहे हैं, लेकिन इस पर अभी तक कुछ हो नहीं पाया। तो जड़ से क्या है, नाला बन जाता है, लोग बोलता है नाला नहीं है, और नाला बन भी जाता है, नाला बन जाता है लेकिन पानी नहीं बहता है। तो क्यों ऐसा होता है? तो जो इंजीनियर हैं या ये जो नेता हैं, वो प्रोग्राम उस तरह नहीं बना पाते हैं कि कैसे नाला का निर्माण हो कि इससे पानी भी निकले। जल जमाव पूर्णिया का सबसे बड़ा समस्या है। और नाला तो बिल्कुल नाइन्टी परसेंट से ज़्यादा हम जो देख रहे हैं उसमें पानी सब जगह जाम रहता है, कोई निकासी नहीं है, केवल पैसे का बर्बादी किया गया है नाला के निर्माण में।
ऐसे में पूर्णिया आकांक्षी जिला में तो रहना उनका लाजमी है, क्योंकि ये मूलभूत समस्या ख़ास तौर पर जो शहर की बात है, ग्रामीण का तो हम छोड़ ही दे, ग्रामीण क्षेत्रों के हालात हर कोई जान रहा है। आपके पास जो रोड मैप है उसमें से कुछ खास चीज़ें पूर्णिया वासियों के लिए अगर आप सत्ता में आते हैं तो?
देखिए, हम जो भी काम हुआ है, अगर हमको मौका मिलेगा और अगर हम चुनाव लड़ पाएंगे अगर इसलिए बोल रहे हैं कि अभी तक रिजर्वेशन रोस्टर क्लियर नहीं हुआ है, तो अगर मौका मिलेगा तो हम हर बिंदु को जो है जड़ से शुरू करेंगे और ताकि थोड़ा कठिनाई होगा तो वो ताकि कि आगे चलकर जो है वो उसमें समस्या नहीं हो। और जल जमाव पूर्णिया का जो है सबसे बड़ा समस्या है। दूसरा समस्या अतिक्रमण के नाम पे जो है लगातार जो है कुछ कुछ किया जाता है अधिकारियों के द्वारा, सरकार के द्वारा, नगर निगम प्रशासन के द्वारा, लेकिन उसको भी जड़ से उसका सल्यूशन नहीं निकाला जाता। जैसे हम बता रहे हैं कि गुमटी वाले, ठेला वाले, इस तरह का कई दुकानें जो है पूर्णिया में है, उनका रोजी रोज़गार जो है घर परिवार उसी से चलता है और अतिक्रमण उजारों के नाम पे साल में दो तीन बार उनको उजारा जाता है, केवल ये एक विधि होता है और उसके बाद दस पंद्रह दिन के बाद फिर वो वहीं बस जाते हैं, वहीं अपना रोज़गार फिर से वो करने लगते हैं। तो इनका भी एक जड़ से सल्यूशन होना चाहिए। न अगर हमको मौका मिलेगा तो इन बातों पर हम काम करेंगे, वेंडिंग जोन बनाएँगे और जो भी लोग हैं जो इस तरह के रोज़गार करके जीवन यापन करते हैं उनके लिए अस्थाई एक निदान होगा ताकि पूर्णिया शहर भी सुंदर बनेगा और लोगों को रोज़गार भी अच्छा होगा, स्वाभिमान के साथ वो जी पाएँगे।
स्मार्ट सिटी की आपने बात की है, सुंदर होगा, खूबसूरत होगा, तो जाहिर सी बात है स्मार्ट हम कहलाएँगे। पार्किंग की एक बड़ी समस्या है पूर्णिया शहर में, हमने देखा है आ, लोग सड़कों पर ही गाड़ियाँ लगा देते हैं और उसका कारण वही है घुमा फिरा के, जब वेंडिंग जोन नहीं है तो पार्किंग जोन कहाँ से होगा। तो इन सब चीज़ों के लिए आ, क्या पूर्णिया के जो जनप्रतिनिधि हैं या जो यहाँ की सरकार, अब शहरी सरकार जो है, अब तक इस पर कोई काम नहीं कर पाई है?
देखिए, कुछ तो उसमें करें नियम और रोज़ का जो व्यवस्था उसमें करना होगा कि पार्किंग कैसे हो, उसके लिए रोज़ वहाँ आदमी डिपुट हो पार्किंग स्थल पे, तो वो करने की ज़रूरत है। कुछ जनता को भी जो है इसमें मदद करने की ज़रूरत है। हम बता रहे हैं कि कई विदेश यात्रा हम कई बार किए हैं और अपने बिहार के गाँव के लोग भी हमारे साथ यात्रा किए हैं, जो यहाँ लगातार कानून को तोड़ते रहते हैं और वहाँ गाइड अगर एक बार बोल दिया कि यहाँ जो है ना पान खा के या पुड़िया खा के थूकने पर इतना बड़ा पेनल्टी है, तो लोग वो पुड़िया यहाँ से लेके जाते हैं लेकिन वहाँ नहीं खाते। तो ये बात है, लोग कर सकते हैं, तो उनको जागरूक जागरूक करने की ज़रूरत है।
जागरूकता की कमी है।
और ये धीरे धीरे जो है स्मार्ट भी बनेगा, लेकिन स्मार्ट बनाने के लिए केवल बात से स्मार्ट नहीं होगा, जड़ से काम करना होगा।
बिल्कुल। मूल जो बातें हैं वो आकर अटकती है जड़ से। जब आपका जड़ ही मजबूत है, कमज़ोर है, तो उसे पानी देने और सींचने की आवश्यकता पड़ेगी ही पड़ेगी। अच्छा बताएं निरंजन जी, वर्तमान स्थिति में जो हम पूर्णिया के हालात देख रहे हैं, एक तो लंबे समय से नगर निगम खाली पड़ा हुआ है और जो यहाँ के कर्मी अभी हम देख रहे हैं, जो प्रशासनिक कर्मी हैं, वो भी ध्यान नहीं दे रहे हैं, कई सारी समस्याएं होती हैं, उस पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, बहुत समस्या है, हम सबको महसूस कर पा रहे हैं। सबसे बड़ा समस्या भ्रष्टाचार का, और इतना बड़ा बजट होता है और लोग कहते हैं कि कहाँ गया पैसा। हमको तो लगता है आधा से अधिक जो है वो भ्रष्टाचार का भेंट चढ़ जाता है। मौका मिलेगा तो इस पे काम करेंगे गहराई से। इंदिरा आवास के नाम पे जो चालीस पचास हज़ार रुपया वसूली होता है, ये सब नहीं होना चाहिए। और रोड के नाम पे क्या टेंडर होता है, क्या उसका जो है लागत होता है, कितना बड़ा उसमें लूट होता है, तो हाँ, ये सबको पारदर्शिता, पारदर्शी बनाने का काम करेंगे और जनता को सभी बातों का पता चलते रहेगा।
पारदर्शिता होनी चाहिए उसमें।
और हम लोग अगर मौका मिलेगा तो वो हिसाब एक तौर से वाइट पेपर जो कहते हैं, श्वेत पेपर, वो हम लोग जारी करते रहेंगे कि जनता को दिखे कि जो रुपया आपके विकास के लिए आया वो किस तरह खर्च हुआ।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद निरंजन जी आपका। और सीधी सी बात है, पारदर्शिता होगी तभी भ्रष्टाचार मिटेगा। जड़ की हम बात कर रहे थे, जब तक उसे हम सींचेंगे नहीं वो मजबूत नहीं होगा, और जैसे ही जड़ कमज़ोर होगा तो जाहिर सी बात है उसके तना भी सूखते जाएंगे। जो हालात इस वक्त पूर्णिया के हैं, ढाई सौ साल से ज़्यादा का समय बीत चुका है पूर्णिया ज़िला को, हिंदुस्तान में एक अलग पहचान बना चुका है और आज भी आकांक्षी जिलाओं में से एक गिना जाता है। देश के सवा सौ आकांक्षी जिलाओं में बिहार का पांचवा नंबर है पूर्णिया। उसे कैसे बदलेंगे, क्या रोड मैप है, वही बता रहे थे हमारे साथ समाज सेवी निरंजन कुशवाहा। Sdn news पर खबरों का सिलसिला जारी रहेगा, बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।